हेलो दोस्तों, आज की इस कहानी में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम आरव है। यह प्रेम कहानी की शुरुआत एक छोटे से गांव से होती है, जहां आरव और अनाया रहते थे। आरव गांव का सबसे होशियार लड़का था और अनाया अपनी सुंदरता और विनम्रता के लिए जानी जाती थी। दोनों बचपन से ही अच्छे दोस्त थे, लेकिन जैसे-जैसे बड़े होते गए, उनकी दोस्ती गहरे प्रेम में बदल गई। डॉट आरव का सपना था कि वह बड़ा होकर एक सफल इंजीनियर बने और अपने गांव को प्रगति की राह पर ले जाए। अनाया का सपना था कि वह एक प्रसिद्ध कलाकार बने और अपनी कला से दुनिया को सुंदरता का संदेश दे। दोनों ने अपने सपनों को पूरा करने के लिए कड़ी मेहनत की और एक दूसरे का हर कदम पर साथ दिया। एक दिन आरव को एक बड़े शहर में पढ़ाई करने का मौका मिला। अनाया ने उसे खुशी-खुशी विदा किया और कहा, मैं तुम्हारे सपनों को पूरा होता देखना चाहती हूँ। मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगी, चाहे जो भी हो। आरव शहर में पढ़ाई करने चला गया और अनाया ने अपने गांव में रहकर अपनी कला को निखारना शुरू कर दिया। दोनों ने हर दिन एक दूसरे को पत्र लिखे और अपने दिल की बातें साझा की। समय बीतता गया और आरव एक सफल इंजीनियर बन गया। अनाया की कला भी पूरे गांव में प्रसिद्ध हो गई। डॉट जब आरव अपने गांव लौटा तो उसने अनाया को अपने प्यार का इजहार किया। अनाया ने खुशी-खुशी उसका प्रस्ताव स्वीकार किया और दोनों ने एक दूसरे को गले लगाया। गांव के लोगों ने भी उनकी प्रेम कहानी की सराहना की और दोनों के विवाह का जश्न मनाया। डॉट आरव और अनाया की शादी के बाद उनके जीवन में नई चुनौतियां और अवसर आए। आरव ने गांव में एक बड़ी परियोजना की शुरुआत की, जिससे गांव की आर्थिक स्थिति में सुधार हो सके। उन्होंने एक नए स्कूल और अस्पताल का निर्माण करवाया ताकि गांव के बच्चों और बुजुर्गों को बेहतर शिक्षा और स्वास्थ्य सेवाएं मिल सके। डॉट अनाया ने अपनी कला का विस्तार किया और गांव की महिलाओं को कला और शिल्प में प्रशिक्षित करना शुरू किया। उन्होंने एक कला केंद्र खोला जहां महिलाएं अपनी प्रतिभा को निखार सकती थीं और अपनी कला को बेचकर आत्मनिर्भर बन सकती थीं।
अनाया का सपना था कि गांव की हर महिला सशक्त हो और आत्मनिर्भर बने। डॉट समय बीतता गया और आरव और अनाया का परिवार भी बढ़ा। उनके दो बच्चे हुए, एक बेटा आरुष और एक बेटी अन्वी। आरव और अनाया ने अपने बच्चों को वही मूल्य और संस्कार सिखाए जो उन्हें मिले थे। वे हमेशा अपने बच्चों को यह सिखाते थे कि सच्ची खुशी दूसरों की सेवा में है और सफलता का सही अर्थ समाज की भलाई में योगदान करना है। डॉट एक दिन गांव में एक बड़ी आपदा आई। भारी बारिश और बाढ़ ने गांव को बुरी तरह से प्रभावित किया। आरव और अनाया ने मिलकर गांववासियों की मदद की। आरव ने अपनी इंजीनियरिंग की विशेषज्ञता का उपयोग करके बाढ़ से बचाव के उपाय किए और अनाया ने महिलाओं के साथ मिलकर राहत सामग्री का वितरण किया। डॉट आरव और अनाया की मेहनत और समर्पण से गांव जल्दी ही बाढ़ से उबर गया। गांववासियों ने उनके प्रयासों की सराहना की और उन्हें अपना नायक मान लिया। आरव और अनाया ने यह साबित कर दिया कि सच्चा प्रेम और समर्पण किसी भी मुश्किल परिस्थिति को हरा सकता है। डॉट बाढ़ के बाद गांव में आरव और अनाया का आदर और भी बढ़ गया। उनके बच्चों ने भी अपने माता-पिता के नक्शेकदम पर चलने का निश्चय किया। आरुष ने विज्ञान में रुचि दिखाई और अन्वी ने अपनी मां की तरह कला को अपनाया। डॉट आरव ने गांव में एक तकनीकी प्रशिक्षण केंद्र की स्थापना की ताकि युवा पीढ़ी को आधुनिक तकनीक का ज्ञान मिल सके। उन्होंने विभिन्न क्षेत्रों के विशेषज्ञों को बुलाकर सेमिनार और कार्यशालाएं आयोजित कीं। गांव के युवा अब शहर जाकर काम करने के बजाय अपने गांव में ही नौकरी करने लगे। डॉट अनाया ने अपने कला केंद्र का विस्तार किया और इसे एक राष्ट्रीय स्तर का कला केंद्र बना दिया। उन्होंने ग्रामीण हस्तशिल्प और कला को बढ़ावा देने के लिए कई प्रदर्शनियां आयोजित कीं। उनकी कला अब न केवल देश में बल्कि विदेशों में भी प्रसिद्ध हो गई। डॉट एक दिन अनाया को एक अंतर्राष्ट्रीय कला प्रदर्शनी में भाग लेने का निमंत्रण मिला। यह उनके लिए एक बड़ा अवसर था और आरव ने उन्हें पूरा समर्थन दिया। अनाया ने अपनी सर्वश्रेष्ठ कृतियों को प्रदर्शनी में शामिल किया और उन्हें शानदार प्रतिक्रिया मिली। उनकी कला ने दुनिया भर में प्रशंसा बटोरी और उन्हें कई पुरस्कारों से सम्मानित किया गया। डॉट जब अनाया विदेश से वापस लौटी तो गांव में एक बड़े उत्सव का आयोजन किया गया। गांववासियों ने मिलकर उनकी इस उपलब्धि का जश्न मनाया। इस मौके पर आरव ने अनाया को एक खास तोहफा दिया, एक नई आर्ट गैलरी का उद्घाटन।
जहां अनाया की सभी कृतियां सुरक्षित रखी जाएंगी और आने वाली पीढ़ियों को प्रेरित करेंगी। डॉट समय के साथ आरव और अनाया ने अपने जीवन के हर क्षण को खुशी और समर्पण के साथ जिया। उन्होंने अपने बच्चों को भी यही सिखाया कि सच्चा प्रेम और परिश्रम किसी भी मुश्किल को आसान बना सकता है। उनके बच्चे भी अपने अपने क्षेत्रों में सफल हुए और अपने माता-पिता की तरह समाज की सेवा में जुट गए। डॉट समय बीतता गया और आरव और अनाया की उम्र भी ढलने लगी। उनके बाल सफेद हो गए, लेकिन उनके दिलों में वही पुरानी चमक थी। गांव में अब भी वे एक मिसाल थे और उनके योगदान को हमेशा याद रखा जाता था। डॉट आरव ने अपने बेटे आरुष को तकनीकी प्रशिक्षण केंद्र का प्रबंधन सौंप दिया और अनाया ने अपनी बेटी अन्वी को कला केंद्र की जिम्मेदारी दी। उनके बच्चे भी अपने माता-पिता की तरह समर्पित और मेहनती थे और उन्होंने अपने अपने केंद्रों को और भी उन्नत बनाया। आरव और अनाया ने अपने जीवन के अंतिम दिनों में गांव के बच्चों के लिए एक बड़ा पुस्तकालय बनवाने का सपना देखा। उन्होंने अपनी जमा पूंजी इस पुस्तकालय के निर्माण में लगाई और गांववासियों की मदद से इसे पूरा किया। इस पुस्तकालय में हर तरह की किताबें थीं, जिससे गांव के बच्चे और युवा पढ़ाई कर सकते थे और अपनी ज्ञानवर्धन कर सकते थे। पुस्तकालय के उद्घाटन के दिन गांव में एक बड़ा समारोह आयोजित किया गया। सभी गांववासी, बच्चे और युवा उपस्थित थे। आरव और अनाया ने मिलकर पुस्तकालय का उद्घाटन किया और कहा, यह पुस्तकालय हमारे गांव के भविष्य के लिए है। हम चाहते हैं कि यहाँ के बच्चे पढ़ लिख कर बड़े इंसान बने और अपने सपनों को पूरा करें। समारोह के बाद आरव और अनाया ने एक दूसरे का हाथ थामा और मुस्कुराए। उन्हें संतोष था कि उन्होंने अपने जीवन में जो सपने देखे थे, वे सब पूरे हो गए थे। वे अपने बच्चों और गांववासियों के बीच खुशी-खुशी रहने लगे। डॉट कुछ वर्षों बाद आरव की तबीयत खराब होने लगी। अनाया ने उनकी बहुत सेवा की और हमेशा उनके साथ रहीं। एक दिन आरव ने अनाया का हाथ थाम कर कहा, तुमने मेरे जीवन को संपूर्ण बना दिया। तुम्हारे बिना मैं कुछ नहीं होता। अनाया की आंखों में आंसू थे।
लेकिन वे मुस्कुराईं और कहा, हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगी, चाहे जो भी हो। आरव की मृत्यु के बाद अनाया ने उनके सपनों को पूरा करने का संकल्प लिया। उन्होंने पुस्तकालय को और भी विस्तृत किया और गाँव के हर बच्चे को शिक्षा की रोशनी से रोशन किया। कुछ वर्षों बाद अनाया भी आरव के पास चली गईं। लेकिन उनकी यादें और उनका योगदान हमेशा गाँव के लोगों के दिलों में जिंदा रहे। डॉट आरव और अनाया के निधन के बाद उनके बच्चों आरुष और अन्वी ने अपने माता-पिता की विरासत को संभाल लिया। वे अपने माता-पिता के आदर्शों और मूल्यों को आगे बढ़ाते हुए गाँव की सेवा में लगे रहे। गांववासियों ने उन्हें हमेशा अपने माता-पिता की तरह आदर और सम्मान दिया। आरुष ने तकनीकी प्रशिक्षण केंद्र को और भी आधुनिक बनाया। उन्होंने शहरों से विशेषज्ञों को बुलाकर गाँव के युवाओं को नई तकनीकों से परिचित कराया। इससे गाँव के युवाओं को रोजगार के नए अवसर मिलने लगे और गाँव की अर्थव्यवस्था में भी सुधार हुआ। उन्होंने किसानों के लिए नई कृषि तकनीकों का भी प्रशिक्षण दिया, जिससे उनकी पैदावार में वृद्धि हुई। डॉट अन्वी ने कला केंद्र का विस्तार किया और उसमें नए-नए कार्यक्रमों का आयोजन किया। उन्होंने देश के प्रसिद्ध कलाकारों को बुलाकर कार्यशालाएँ आयोजित कीं, जिससे गाँव की महिलाएँ और भी प्रतिभाशाली बन गईं। अन्वी की कला केंद्र ने कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार भी जीते। डॉट एक दिन गाँव में एक बड़ा आयोजन किया गया। यह आयोजन आरव और अनाया की स्मृति में था, जहाँ उनके योगदान को याद किया गया और उनके जीवन से प्रेरणा लेने की बात की गई। इस आयोजन में शहर के कई प्रतिष्ठित लोग भी शामिल हुए। आयोजन के दौरान आरुष ने एक प्रेरणादायक भाषण दिया। उन्होंने कहा, हमारे माता-पिता ने हमें सिखाया कि सच्चा प्रेम और समर्पण किसी भी कठिनाई को पार कर सकता है। हम सभी को उनके आदर्शों पर चलना चाहिए और समाज की भलाई के लिए काम करना चाहिए। अन्वी ने भी अपने माता-पिता के योगदान को याद करते हुए कहा, मेरी माँ ने हमें सिखाया कि कला केवल सुंदरता का नहीं, बल्कि समाज की सेवा का भी माध्यम है। हम सबको अपने अंदर की कला को निखारना चाहिए और उससे समाज को सशक्त बनाना चाहिए। इस आयोजन के बाद गांववासियों ने मिलकर एक स्मारक बनाने का निर्णय लिया। इस स्मारक में आरव और अनाया की प्रतिमाएँ स्थापित की गईं।
ताकि आने वाली पीढ़ियां उनके योगदान को याद रख सकें और उनसे प्रेरणा ले सके। डॉट गांव में आरव और अनाया की प्रेम कहानी अब एक प्रेरणा बन गई थी। उनकी कहानी ने गांव के हर व्यक्ति को सिखाया कि सच्चा प्रेम और समर्पण किसी भी कठिनाई को पार कर सकता है। उनके आदर्शों और मूल्यों ने गांव को एक नई दिशा दी और उसे प्रगति की राह पर आगे बढ़ाया। आरव और अनाया की स्मृति में बने स्मारक के बाद गांव की पहचान पूरे देश में फैलने लगी। लोग इस गांव को प्रेरणा का स्रोत मानने लगे और कई लोग यहाँ आकर आरव और अनाया की कहानी सुनने और उनकी विरासत को देखने लगे। गांव में शिक्षा और कला के क्षेत्र में एक नई क्रांति आई। पुस्तकालय में पढ़ने वाले बच्चों की संख्या बढ़ गई और कला केंद्र में महिलाएं और युवा नई-नई तकनीकें सीखने लगे। आरव और अनाया के आदर्शों ने गांव के हर व्यक्ति को प्रेरित किया और उन्हें आत्मनिर्भर बनने के लिए प्रोत्साहित किया। आरुष और अन्वी ने अपने माता-पिता की याद में एक वार्षिक महोत्सव की शुरुआत की। इस महोत्सव में विभिन्न गतिविधियां होती थी, जैसे कि कला प्रतियोगिताएं, विज्ञान प्रदर्शनियां और सांस्कृतिक कार्यक्रम। इस महोत्सव में देश के विभिन्न हिस्सों से लोग आते और गांव के विकास और आरव और अनाया के योगदान को सराहते। आरव और अनाया के पोते-पोतियों ने भी अपने दादा-दादी की तरह समाज की सेवा का निश्चय किया। आरुष का बेटा आयुष, जो इंजीनियरिंग में रुचि रखता था, ने अपने दादा के सपने को आगे बढ़ाते हुए गांव के विकास के लिए नई-नई परियोजनाएं शुरू की। अन्वी की बेटी रीवा एक प्रतिभाशाली कलाकार बन गई और उसने अपनी मां और नानी के कला केंद्र को और भी प्रसिद्ध किया। एक दिन गांव में एक महत्वपूर्ण घटना घटी। सरकार ने गांव को एक मॉडल गांव घोषित किया और उसे राष्ट्रीय स्तर पर पुरस्कार दिया। इस मौके पर आरुष और अन्वी ने अपने माता-पिता को याद करते हुए कहा, हमारे माता-पिता ने जो बीज बोया था, वह आज एक विशाल वृक्ष बन गया है। उनकी मेहनत और समर्पण का फल हम सभी को मिल रहा है। गांव के विकास की इस यात्रा में आरव और अनाया की प्रेम कहानी हमेशा एक प्रेरणा बनी रही।
उनके आदर्शों ने न केवल उनके परिवार को, बल्कि पूरे गांव को एक नई दिशा दी। उनकी कहानी ने यह साबित किया कि सच्चा प्रेम और समर्पण किसी भी मुश्किल को पार कर सकता है और समाज को प्रगति की राह पर आगे बढ़ा सकता है। डॉट गांव की प्रगति और आरव और अनाया की विरासत से प्रेरित होकर पूरे देश में कई युवा समाज सेवा और विकास के कार्यों में जुट गए। आरव और अनाया की कहानी अब केवल एक गांव की नहीं, बल्कि एक राष्ट्रीय प्रेरणा बन गई थी। एक दिन गांव में एक नया आगंतुक आया। यह एक प्रसिद्ध लेखक और फिल्म निर्माता था, जो आरव और अनाया की कहानी सुनकर बहुत प्रभावित हुआ था। उसने गांववासियों से मुलाकात की और उनके अनुभवों को सुना। उसने आरव और अनाया की जीवन गाथा को एक फिल्म में बदलने का फैसला किया, ताकि पूरी दुनिया उनकी प्रेरणादायक कहानी से अवगत हो सके। डॉट फिल्म निर्माण की प्रक्रिया शुरू हुई और गांव के लोगों ने खुशी-खुशी इस परियोजना में सहयोग किया। फिल्म में आरव और अनाया के संघर्ष, उनका प्रेम और उनके समर्पण को जीवंत किया गया। आरुष और अन्वी ने भी अपने माता-पिता की कहानी को विस्तार से बताया और फिल्म निर्माता को उनके जीवन के महत्वपूर्ण क्षणों के बारे में जानकारी दी। जब फिल्म पूरी हुई और रिलीज हुई, तो उसे दर्शकों से बहुत सराहना मिली। फिल्म ने कई राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जीते और आरव और अनाया की कहानी को विश्व भर में फैलाया। इस फिल्म ने समाज के हर वर्ग को यह सिखाया कि सच्चा प्रेम, समर्पण और सेवा ही जीवन का असली सार है। डॉट फिल्म की सफलता के बाद गांव में और भी बदलाव आए। देश विदेश से लोग यहाँ आकर इस प्रेरणादायक जगह को देखने लगे। गांव में एक पर्यटन उद्योग का विकास हुआ, जिससे गांव की आर्थिक स्थिति और भी सुदृढ़ हो गई। आरव और अनाया की स्मृति में गांव में एक संग्रहालय की स्थापना की गई, जहां उनकी कृतियों, उनके द्वारा लिखे गए पत्रों और उनके जीवन की विभिन्न चीजों को संजोया गया। यह संग्रहालय उन सभी लोगों के लिए प्रेरणा का स्रोत बन गया, जो सच्चे प्रेम और समर्पण के आदर्शों में विश्वास करते थे। डॉट समय के साथ आरव और अनाया की कहानी ने कई दिलों को छुआ और उनकी विरासत ने न जाने कितने लोगों को समाज की सेवा के लिए प्रेरित किया।
उनकी प्रेम कहानी एक जीवित उदाहरण बन गई कि जब दो लोग अपने प्यार और समर्पण के साथ एक साथ आते हैं, तो वे किसी भी कठिनाई को पार कर सकते हैं और समाज में सकारात्मक बदलाव ला सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो कृपया इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ साझा करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, यहाँ क्लिक करें। इन अन्य वीडियो को भी देखें जो आपको पसंद आ सकते हैं। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे।